Online passport apply करने के लिए सबसे पहले आप अपने गूगल प्ले स्टोर को ओपन कीजिए, फिर यहाँ पे एम passport सेवा सर्च कीजिए। स्क्रीन पे जो एप्लीकेशन दिखाई दे रहा है वो आप डाउनलोड कर लेना और डाउनलोड करने के बाद एप्लीकेशन को ओपन करना। एप्लीकेशन ओपन हो रहा है। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ ही साथ बेल आइकन को दबा देना। न्यू यूज़र रजिस्ट्रेशन सेलेक्ट करके आपको इस ऐप पे रजिस्टर करना होगा। फिर जो स्टेप है वो है passport ऑफिस आपको सिलेक्ट करना होगा। मेरा नियर बाई जो passport ऑफिस है वो है गुवाहाटी, तो मैं गुवाहाटी सेलेक्ट कर रहा हूँ। फिर आया गिवन नेम, आपका नाम वहाँ पे डालना पड़ेगा, फिर सरनेम डालना पड़ेगा, फिर डेट ऑफ बर्थ, फिर यहाँ पे आपको अपना ईमेल आईडी डालना पड़ेगा। फिर जो अपना लॉगिन आईडी है वो आप अपने से भी सिलेक्ट कर सकते हो, नहीं तो अपना ईमेल आईडी भी रख सकते हो। फिर जो आया पासवर्ड, अपने से एक पासवर्ड दे देना, फिर कंफर्म कर देना। और हिंट क्वेश्चन, मैं यह हिंट क्वेश्चन अपना बर्थ सिटी सिलेक्ट करके उसका आंसर भी डाल देता हूँ। फिर जो कैप्चा है वो कैप्चा टाइप करके सबमिट में क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपका स्क्रीन पे ये दिखाई देगा कि thank you for registering on the passport Seva portal, to activate your account please click the link in the email sent to your email ID. जो ईमेल आईडी आपने डाला था वहाँ पे एक ईमेल जाएगा, इस लिंक पे आपको क्लिक करके अपना अकाउंट को एक्टिवेट करना है। मेल पे दिया हुआ लिंक पे क्लिक करके मैंने एक्टिवेट कर लिया। अभी यहाँ पे आपको एग्जिस्टिंग यूज़र लॉगिन पे सिलेक्ट करना है। फिर आपको यहाँ पे लॉगिन आईडी डालना है। आपने जो लॉगिन आईडी दिया था वो आप यहाँ पे डालोगे। डालने के बाद आपको पासवर्ड क्लिक करना होगा। पासवर्ड क्लिक करके कैप्चा टाइप करके फिर आपको लॉगिन पे प्रेस करना होगा। लॉगिन करने के बाद आपके स्क्रीन के सामने यह दिखाई देगा अप्लाई फॉर फ्रेश passport, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने ये स्क्रीन आएगा। स्क्रीन पे दिए हुए जो ऑप्शंस है आपको ये सिलेक्ट करना होगा। तो आपका स्टेट आपको सिलेक्ट करना होगा और डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करना होगा। फ्रेश passport अप्लाई करना है तो आपको यहाँ से फ्रेश passport पे क्लिक करना है। फिर जो टाइप ऑफ एप्लीकेशन यहाँ से आपको नॉर्मल सिलेक्ट करना है। अगर आपको तत्काल चाहिए तो तत्काल पे क्लिक करना है। फिर टाइप ऑफ एप्लीकेशन बुकलेट, आपको कितना बुक, बुक का वो passport चाहिए, थर्टी सिक्स पेजेस होने से थर्टी सिक्स पेजेस और सिक्सटी पेजेस होने से सिक्सटी पेजेस। फिर आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के पहले आपको ये जानकारी देना चाहता हूँ कि अगर आपको थर्टी सिक्स पेजेस का passport चाहिए तो आपको चार्ज लगेगा फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़, और अगर आपको सिक्सटी पेजेस का passport चाहिए तो आपको जो फीस या चार्ज वो टू थाउजेंड रुपीज़ लगेगा। फिर आपको यहाँ पे अपना नेम और सरनेम को टाइप करना होगा। फिर यहाँ पे क्वेश्चन क्या है कि आपको और किसी नाम पे जाना जाता है या नहीं, तो मुझे मेरा और कोई नाम नहीं है तो मैं नो पे सिलेक्ट करता हूँ। फिर ये पूछा कि have you ever change your name, आपने कभी भी अपना नाम चेंज किया या नहीं, तो आपको यहाँ पे नो पे सिलेक्ट करना है। फिर आपका डेट ऑफ बर्थ चूज़ करना है यहाँ से। फिर यहाँ से आपको अपना place of birth, state, district और जेंडर सेलेक्ट करना है।
नेक्स्ट आपको अपना पैन कार्ड और वोटर कार्ड नंबर टाइप करने के बाद आपको एम्प्लॉयमेंट टाइप सेलेक्ट करना होगा। फिर आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन सेलेक्ट करना होगा। फिर एक विजिबल आइडेंटिफिकेशन मार्क आपको टाइप करना होगा। फिर आधार कार्ड नंबर टाइप करके I agree पे सिलेक्ट करके नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट यहाँ पे आपको अपना फादर्स नेम, मदर्स नेम और गार्जियन नेम टाइप करने के बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट स्टेप यह है कि आपको अपना प्रेजेंट रेसिडेंशियल एड्रेस यहाँ पे डालना होगा। आपका house number, village, address, pin code सब कुछ आपको यहाँ पे डालना होगा। एड्रेस डालने के बाद आप एक बार चेक करके फिर आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट आपका स्क्रीन पे ये दिखाई देगा कि इमरजेंसी कॉन्टैक्ट के लिए आपको अपना नाम, एड्रेस, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी डालना होगा। तो जो मोबाइल नंबर जो एक्टिव है वो आपको यहाँ पे डालना होगा। फिर डालने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर देना। फिर आपके स्क्रीन के सामने कुछ ऑप्शन आएगा, आप अपने अनुसार के मुताबिक ये ऑप्शन को सिलेक्ट कर देना, येस या नो। फिर आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट आपके स्क्रीन के सामने कुछ ऑप्शन दिखाई देगा, तो यहाँ पे आपको सब पे नो सिलेक्ट करके फिर नेक्स्ट पे क्लिक करना है। फिर आपका passport का फ्रंट पेज का एक ई पेज आपका स्क्रीन पे दिखाई देगा। आपको यहाँ से चेक करना है कि आपका नाम और फादर्स नेम सब कुछ ठीक है या नहीं। अगर ठीक है तो आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। Finally the last step, it is proof of birth. यहाँ से आपको एक प्रूफ ऑफ बर्थ जो सर्टिफिकेट है एक सिलेक्ट करना होगा। फिर आपको प्रूफ ऑफ एड्रेस एक सर्टिफिकेट सिलेक्ट करना होगा। नेक्स्ट यहाँ पे आपको प्लेस और डेट टाइप करने के बाद I agree पे क्लिक करके फिर आपको फाइनल सबमिट करना है। तो ये रहा ऑनलाइन passport अप्लाई करने का फुल प्रोसीजर। फर्दर जो स्टेप्स है इसके जानकारी के लिए बेल आइकन को दबा देना और साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना।